हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बताऊंगा आपकी जो गाय भैंस है उसका दूध बढ़ाने का गारंटेड जो इलाज, आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। जो ट्रीटमेंट मैं बताऊंगा या जो भी मैं आपको नुस्खा बताऊंगा वो आप अपने पशु पर आजमाएं और आप अपने पशु का 100% आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। यदि वीडियो लंबी भी हो तो वीडियो को आप स्किप करके न देखें, वीडियो को पूरी देखें। यदि आप वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा। यदि अभी आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो पहले आप मेरे चैनल को Subscribe कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है Subscribe वाला, उसको दबा लें। साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो, बहुत से ऐसे पशुपालकों की शिकायत रहती है कि हमारी जो गाय भैंस है उनका दूध नहीं बढ़ पाता है, और बहुत से जो मेरे वेटरनरी स्टूडेंट हैं वो भी कहते हैं कि हमारे पशुओं का दूध नहीं बढ़ रहा है। हमने बहुत से ऐसे जो ट्रीटमेंट किया है, एलोपैथिक मेडिसिन भी दी है, आयुर्वेदिक नुस्खा भी अपनाया है, घरेलू नुस्खा भी अपनाया है, बहुत से ऐसी मेडिसिन दी है, फिर भी हमारे पशु का दूध नहीं बढ़ रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि यदि आप अपने पशु का दूध बढ़ाना चाहते हैं तो आप अपने पशु का कम से कम ब्याने के बाद में आपको 15 दिन बाद में ही आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। 15 दिन पहले क्या होता है कि आप अपने पशु की, जैसे भी यदि आप अपने पशु का ब्यावत होता है तो उसके अंदर जो जितना भी डिस्चार्ज डालता है, अपशिष्ट पदार्थ डालता है, वो कंप्लीट हो जाए। एक बात आप जरूर ध्यान रखें, यदि आपका पशु वेजाइना से यदि डिस्चार्ज डालता रहता है, अपशिष्ट ऐसे पदार्थ डालता रहता है, तो आपके पशु का दूध नहीं बढ़ेगा। सबसे पहले आप अपने पशु की वेजाइनल ड्रेसिंग कंप्लीट करें, यानी उसे आप अपने पशु का यदि आराम सही तरीके से भी ब्यावत हो जाता है, या आप अपने पशु को किसी पशु चिकित्सक से आप उसकी प्लेसेंटा या जेर या निकलवाते हैं, तो भी आप अपने पशु को क्या करना है, जो इंट्रायूटेराइन आती है वो आप अपने पशु को ज़रूर देनी है। नहीं भी यदि आपका पशु आराम से है तो भी, और यदि आपके पशु को पशु चिकित्सक के द्वारा यदि ब्यावत होता है तो भी आपको इंट्रायूटेराइन जिस प्रकार से यूट्रीवाइव है, एक्जापार है, बहुत सी ऐसी मेडिसिन आती हैं, हिमरोप है, इनमें से कोई से भी आपको ये देनी देनी है, ये तो आपको देना ही पड़ेगा। ये आप अपने पशु को 100 एम एल सुबह और 100 एम एल शाम लगातार 5 दिन ये तो आपको करना पड़ेगा। यदि आप अपने पशु का दूध बढ़ाना चाहते हैं तो सबसे मेन कारण आपकी वेजाइनल की उसकी इन्फेक्शन दूर होना चाहिए, तभी आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। अब आपको क्या करना है आगे, आप 15 दिन कंप्लीट होते ही आप अपने पशुओं के लिए आपको जो मैं ये नुस्खा बता रहा हूँ ये आप जरूर अपनाएं। सबसे पहले आपको लेनी है 40 ग्राम आपको ड्राई जिंजर यानी सौंठ लेनी है 40 ग्राम, और 60 ग्राम आपको लेनी है शतावरी, और 60 ग्राम ही आपको लेना है अश्वगंधा और 40 ग्राम आपको लेना है सफ़ेद तिल और 40 ग्राम आपको लेना है जीरा, 40 ग्राम आपको सौंफ और 10 ग्राम आपको बड़ी इलायची लेनी है। इन सबको आपको बारीक पीस के बारीक में कर लेना है और उसके अंतर्गत आपको मिलाना है 100 ग्राम देसी घी उसके अंतर्गत और 100 ग्राम गुड़। जो इन सब का एक क्या कर लेना है, आपको एक मिश्रण बना लेना है। जो जितना भी मैंने आपको बताया इन सब का आपको एक मिश्रण बना लेना है। इस प्रकार से इनका एक मिश्रण मिला करके पर डे के हिसाब से आप अपने पशुओं को, जो आप अपने पशु को खिलाते हैं बांट, उसमें मिला करके आपको देना है लगातार 5 दिन। ये तो आपको देना ही देना है। इस प्रकार से आपको क्या करना है, लगातार 5 दिन देना है, फिर आपको 10 दिन नहीं देना है और फिर 5 दिन आपको और देना है। इस प्रकार से आप अपने पशुओं पर महीने में ये 3 बार आपको ये प्रैक्टिकल करना है। जो मैंने ये नुस्खा बताया, महीने में आपको 5-5 बार यानी 3 बार ही आपको ये प्रैक्टिकल जो ये फार्मूला है ये आप अपने पशुओं पर करके देखना है। तो मैं कहता हूं कि आपके पशु का दूध बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और साथ ही साथ आप अपने पशु को जैसे एनर्जी बूस्टर आते हैं वो भी आप अपने पशु को देना है। बीच बीच में आप एनर्जी बूस्टर भी आप अपने पशु को देना है। एनर्जी बूस्टर जिस प्रकार से आपको जैसे गुलका बूस्ट आती है, एनाबोलाइट, एनरडाइना या जद्र कंपनी की आती है, इनमें से आपको 100 एम एल लेनी है पर डे के हिसाब से, वो भी आप अपने पशु को लगातार 10 दिन दे सकते हैं। महीने में आपको कभी भी 10 दिन, आप एक महीने के अंतर्गत इनमें 10 दिन आपको ये देनी देनी है। एनर्जी बूस्टर भी आपको देना है महीने में एक बार। और आप अपने पशुओं को सरसों का तेल जो मस्टर्ड ऑयल आता है वो आप अपने पशु को एक दिन छोड़ करके एक दिन देना है। ये बात भी आप जरूर ध्यान रखें। मस्टर्ड ऑयल है वो एक दिन छोड़ करके एक दिन देना है, लगातार कंटिन्यूटी न दे 100-100 ग्राम आप, जब तक आपका पशु हीट में नहीं आता है तब। यदि आपका पशु हीट में आ जाता है, कंसीव कर लेता है, तो आपको ये ट्रीटमेंट बिल्कुल भी नहीं देना है। ये ट्रीटमेंट आप अपने पशु को जब तक हीट में नहीं आता, इससे क्या है कि आपके अपने पशु को यदि ये जो, जो फार्मूला अपनाएंगे तो आपका पशु हीट में ज़रूर आएगा, जल्दी आपका पशु हीट में आएगा, कंसीव भी करेगा और आपके पशु का, आप अपने पशु का दूध भी बढ़ा पाएंगे। जो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। फर्स्ट विधि जो मैंने बताई है इंट्रायूट्राइन, आप अपने पशुओं को देनी देनी है। सेकंड आपको जो Desi formula, घरेलू फार्मूला है वो अपनाना ही अपनाना है उसके बाद में 15 दिन बाद में। और थर्ड आपको जो एनर्जी बूस्टर आते हैं लिक्विड, वो आप अपने पशु को दे सकते हैं। बहुत से ऐसी बार होता है कि आपके पशु के नेगेटिव एनर्जी बैलेंस की वजह से भी आप अपने पशु का दूध नहीं बढ़ाते हैं, तो वो आपको देना ही देना है। और साथ ही साथ आप अपने पशु को अल्टरनेट डे, एक दिन छोड़कर एक दिन आप अपने पशु को सरसों का तेल भी आप अपने पशु को दे सकते हैं।
इस विधि से यदि आप अपने पशु को जो मैंने आपको डाइट प्लान बताया है, आप अपने पशु का दूध बढ़ाने का ये देंगे तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटेड लिख करके देता हूँ कि आपके पशु का, आप अपने पशु का दूध बढ़ा सकते हैं। ये प्रैक्टिकल करके मैंने अभी देखा भी है। अब बहुत से ऐसी जो वीडियो बनी हुई है मैंने घरेलू उपचार के कि आप अपने पशु का दूध बढ़ाएं, लेकिन जो आज मैंने आपको बताया ये गारंटेड आपका पशु का दूध बढ़ाएगा। इस विधि से आप अपने पशु पर ये प्रैक्टिकल करके देखेंगे तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब बहुत से ऐसे जो मित्र हैं वो कंफ्यूज भी हो गए होंगे कि सर आपने बहुत से ऐसे जो आयुर्वेदिक जो घरेलू नुस्खा है वो भी साथ में आपने बता दिया, एनर्जी बूस्टर है वो भी आपने साथ में बता दिया और आपने इंटरटेन, तो इससे है कि आपके पशु का अब तो दूध बढ़ेगा ही और क्या करेगा। देखो एक विधि होती है पशु को दूध बढ़ाने की, वो एक मैंने विधि के तौर पर आपको बताया है कि इस विधि से यदि आप अपने पशु के साथ ऐसा करेंगे तो सबसे पहले आपकी जो वेजाइनल ड्रेसिंग है वो भी आपके पशुओं की कंप्लीट होनी चाहिए। उसकी वजह से भी आपके पशुओं का दूध नहीं बढ़ पाता है। बहुत से ऐसी मेडिसिन हम दे चुके होते हैं, बहुत से ऐसे लिक्विड, बहुत से पाउडर, बहुत से कैल्शियम, तो भी आपके पशु का दूध नहीं बढ़ पाएगा जब तक इंटरनल जिसकी बिल्कुल भी यदि आपकी सफाई पशु की बिल्कुल भी नहीं हुई है, एकदम कली नहीं हुआ है पशु, तो आपके पशु का दूध बिल्कुल भी बढ़ने वाला नहीं है। जिस विधि से मैंने आपको तीन भागों में आपको डिवाइडेड किया है, इस विधि से यदि आप अपनाएंगे तो आप अपने पशु का हंड्रेड परसेंट दूध बढ़ा पाएंगे। यदि आपको इस तरह की यदि वीडियो अच्छी लगती है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने भी वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी करें और मेरी वीडियो को आप लाइक करें। आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहूँगा। यदि आपने अभी भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो नीचे लाल वाला बटन आपको दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको भी दबा लें, क्योंकि उसको दबाने से आपको कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज मिलने वाली है। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।